तो गाइज आज ऐसा मोमेंटम आया कि हमको जब पॉजिटिव ब्रेकआउट मिला वहां से market 120 पॉइंट्स देता है, जो देख के अपन को खुशी होती है। उसके बाद अपने हाई से market एक बजे से लेकर के जो टाइम है लो बनाता है छह सौ रुपए का, मतलब ऐसा मैसिव मूवमेंट शायद ही लोगों ने देखा होगा। मैंने तो देखा है, खैर पहले भी देखा था, बट जो बिगिनर्स होंगे उन्होंने पहली बार देखा होगा। ऐसा क्यों हुआ और अब क्या हो सकता है, ये दोनों चीजें डिस्कस करेंगे। दो तीन चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट डिस्कस करूंगा मैं आपके साथ और आपको बताऊंगा कि आगे आज क्या हुआ, क्यों हुआ और आगे जो होगा उसके क्या हो सकता है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो क्या सबसे पहले तो जो market में मोमेंटम आया ये अप और डाउन, ठीक है, अराउंड ये जो मोमेंटम आया, this is total budget volatility. जब बजट लोगों को पसंद आने लगा, लोगों को अच्छा आने वाला है, तो market ने पॉजिटिव मोमेंटम दिया। और जब बजट खत्म हो गया उसके बाद अगर ये ओपन इंटरेस्ट डेटा है अपना, अगर मैं आपको यहाँ पे बारह, ये बारह बज के बीस मिनट दिखा रहा है, मतलब सब बराबर चल रहा था। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है देखो कॉल्स में खत्म होते जा रहा है कॉल्स, और पुट स्ट्रांग होते जा रहे हैं, यानी कि बुल्स पावरफुल होते जा रहे हैं। पुट राइटर्स जो होते हैं इतने ज्यादा पावरफुल कि देखो पूरा मामला अब चेंज हुआ, फोर्टी मिलियन वर्सेस सिक्सटीन। और एक बजे के बाद यही डेटा देखो कैसा बदलते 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 कॉल्स में देखो ग्रोथ देखो और पुट्स में डिक्रीमेंट देखो कैसा माइनस थ्री पॉइंट सेवन पे जाके बंद हो गया। तो और पीसीआर पॉइंट सिक्स से पॉइंट फाइव हो गया, हैवी जो उस जो एक्सपायरी है कल की उसके हिसाब से। और अगर अपन नेक्स्ट एक्सपायरी का बात देखेंगे तो उस पर पॉइंट सेवन है, वो भी नेगेटिव ही है, ठीक है। अगर हम, अगर हम इन दोनों को बंद करके मंथली एक्सपायरी चेक करेंगे, मंथली एक्सपायरी करंट मंथ की, तो बुलिश दिखा रहा है, ठीक है, ठीक है। ये मंथ के एंड की बात है। आज क्या तारीख, आज, आज तो भैया मतलब एक फरवरी है, तो ये तो बहुत दूर की बात है, तो इससे अपन छोड़ देते हैं। अब चार्ट्स पे आ जाते हैं और पहले बात करते हैं कि मोमेंटम ऐसा क्यों हुआ। तो देखो ये तो मोमेंटम हुआ कि market ऐसी होता है, market में ना बजट कैसा आया बिल्कुल फंडामेंटल बात मैं नहीं करूंगा, मेरा काम एरिया ऑफ एक्सपर्टीज भी नहीं है, बट इतनी एक्सपर्टीज बना ली कि एक चीज समझ जाऊं, बजट अच्छा आया है कि बुरा वो मैटर नहीं करता, market का रिएक्शन क्या हुआ उस बजट को वो नेगेटिव आ गया है, ठीक है, ओके। कई बार होता है कि market ना गिर के भी अगले दिन से ना बुलिश रैली चालू कर देता है, अगर वो टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के आसपास होता है, कई बार तो उसके नीचे से भी चालू कर देता है। तो क्या होगा, क्या ये बुलिश रैली चालू करेगा, क्या सेलिंग अभी खत्म होगी कि अभी दिक्कत स्टार्ट हुई है, अभी market में प्रॉब्लम स्टार्ट हुई? तो देखो दो पॉइंट से पहले तो ये जो मोमेंटम था, हम लोग तुरंत नहीं कह सकते कि MARKET CRASH, नाम वीडियो का नाम है MARKET CRASH क्यों है, और क्वेश्चन मार्क भी लिखा, कई सारे लोगों को क्वेश्चन मार्क नहीं दिखता, हम डिस्कस कर रहे हैं होगा कि नहीं होगा, तो उसके बाद इसको शुरू करते हैं। देखो ये जो मोमेंटम है ये नॉर्मल है, ठीक है, it happens, but इसमें ना एक मिक्स्ड जो रीजन है वो ये भी है कि market पे सेलिंग प्रेशर अदानी ग्रुप के कारण बहुत ज्यादा था। एसीसी, अंबुजा सीमेंट, अदानी की सारी कंपनियां बहुत ज्यादा फॉल हुई हैं, बहुत ज्यादा गिरने के कारण। तो एक रीजन वो भी है इस फॉल में, ठीक है, कि market पे प्रेशर था अदानी ग्रुप्स के गिरने का, तो और बजट के भी मतलब रिएक्शन नेगेटिव आने का। तो अब ये जो रिकवरी है, क्या ये रिकवरी जो आपको दिख रही है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे लेके आता हूं, ये जो रिकवरी है ये वाली, ये एक बियर ट्रैप की एक बियर फ्लैग की शुरुआत है कि MARKET कल फिर से गैप डाउन खुल के सीधे तोड़ेगा क्या इस सपोर्ट लेवल को? तो इसका आंसर है ये देगा। ये कौन है? ये डाउ जोन्स है। यहाँ पे ये भी एक क्रूशियल स्टेज पे है। अगर मैं आपको थर्टी मिनट्स टाइम फ्रेम पे दिखा दूं, ये भी एक बढ़िया सा ब्रेकआउट करके रीटेस्ट ही कर रहा है अपने 200 मूविंग एवरेज को, और एक ट्रेंड लाइन, दो ट्रेंड लाइंस के बीच में वो फंसा हुआ है। दूसरी बात, बड़े टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा, ये बेहद दिनों से इस ट्रेंड लाइन को नहीं तोड़ पाया है, ठीक है, इसे मैं डिलीट कर रहा हूँ इस ट्रेंड लाइन को, ठीक है। ये बेहद दिनों से अपने इस ब्रेकआउट करके वापस से ये भी कंसोलिडेट हो रहा है, ट्रायंगल बना रहा है। तो अगर आज यहाँ पे जो डिसीजन है अगर पॉजिटिव आ जाता है और खूब बड़ा ब्रेकआउट आता है, तो ग्लोबल MARKET के कारण मान के चले हमारा MARKET भी बच जाएगा और हमारा MARKET भी अपसाइड ही मोमेंटम करेगा। कई बार दस साल का डेटा जैसा मैंने निकाला था ना, पांच आठ साल का डेटा निकाला था, कई बार देखा मैंने रेड कैंडल बनने के बाद ही MARKET ऊपर चला जाता अगर MARKET ओवरसोल्ड एरिया में रहता है तो। और डेफिनेटली हम अभी कहाँ पे हैं, हम अभी डेली टाइम फ्रेम के 200 मूविंग एवरेज है, तो सारी चीजें डिपेंड करती है डाउ जोन्स पे। और मैं कल की गारंटी नहीं ले रहा, बट मंडे की गारंटी, अगर मंडे को मंडे तक MARKET मतलब अगर ये ब्रेकआउट देता है और हमारा MARKET कल साइडवेज जाके अगर मंडे को पॉजिटिव क्लोजिंग दे देता है ना 200 मूविंग एवरेज के ऊपर, तो मान लेना कि ट्रेंड MARKET CRASH नहीं होगा। You guys can start you know going towards the bullish direction even swing trades. और अगर कल आज डाउ जोन्स में बहुत बड़ी रेड कैंडल बन जाती है, ठीक है, जिस टाइप से हमारा MARKET में बनी थी, अगर इतनी बड़ी रेड कैंडल बन जाती, तोड़ देता है ना, तो भाई समझ लेना कि अब हमारा MARKET इस मूविंग एवरेज के नीचे खुलता है तो हम शॉर्ट करेंगे कल। और अगेन जैसा मैंने आपको बोला था ना, बजट डे पे क्या करना है आपको, तुरंत अगर आपने बाय करा तुरंत हंड्रेड वन ट्वेंटी पॉइंट्स का टारगेट खत्म हुआ, बुक करो निकलो। मैं तो बुक कर क-, इसी लेवल पे बहुत ब्रेक इवन टाइप का निकल गया मेरा। मैंने भी कॉल बाय किया था, ठीक है, बट उतना अच्छा रिजल्ट तो नहीं निकला क्योंकि मैं थोड़ा सा सोच रहा था कि और ये, ये, ये पुल बैक लेकर के सपोर्ट ऊपर जाएगा, इसने ये भी तोड़ दिया, लगभग ब्रेक इवन पे निकलना पड़ गया, तो कोई खास मजा नहीं आया आज के दिन पे। और फिर ये रैली पे मैं सब, मैं ले नहीं पाया, ले नहीं पाया, वन एक स्टॉप लॉस टाइप का हिट हो गया मेरे को लगा, तो मैं दूर हट गया MARKET से, कोई बात नहीं। तो अब बात करते हैं, अगर डाउ जोन्स कल रेड कैंडल बनाएगा, यानी हमारा MARKET कहाँ खुलेगा, हमारा MARKET अगर यहाँ खुलेगा, अ, निफ्टी के लेवल्स की अब बात कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो देखो समझ गए, अदानी का भी प्रेशर था, नेगेटिव न्यूज थी, अदानी का प्रेशर और कंटिन्यू रहेगा। क्यों था अदानी पे प्रेशर? क्रेडिट सूज नाम की कंपनी है जो क्रेडिट रिपोर्ट्स बनाती है, उन्होंने बोल दिया अदानी बॉन्ड्स की वैल्यू एकदम खत्म है, मतलब हमें, हम आपको इसके बदले कोलैटरल नहीं देंगे बॉन्ड्स के। तो ये सुन के बहुत ज्यादा पैनिक आ गया कि भाई आपके बॉन्ड्स की वैल्यू नहीं, हम क्यों आपके शेयर में इन्वेस्ट करें। एफपीओ भी निकाला था अदानी ने तो एक दिन पहले, खुद बीस हजार करोड़ रुपए के आसपास उन्होंने उधार लिया था कि वो अपने पुराने उधार पे कर सके, प्लस कुछ अपने इन्वेस्ट कर सके अपने प्रोजेक्ट्स में। तो सब कुछ करने के बाद अदानी ग्रुप में ऐसा बोल दिया, सबने नहीं बोला, क्रेडिट सूस ने ऐसा बोला, बट अगर सब बोलने लगेंगे तो अदानी ग्रुप में तो और प्रेशर आ सकता है। तो किस्मत से मैंने कभी इन्वेस्ट भी नहीं किया अदानी ग्रुप में, ना मैंने कभी सजेस्ट किया। तो अब देख लो अभी क्या होता है, आपको मालूम चलेगा, डिपेंड्स ऑन द न्यूज। अब आगे बढ़ते हैं, अपन अपने टेक्निकल ट्रेडर है, ज्यादा ऐसा बात नहीं करते। अगर कल मार्केट गैप डाउन खुल जाता है, क्यों खुलेगा? एक ही रीजन से गैप डाउन खुल सकता है मार्केट, एक ही रीजन से गैप डाउन खुल सकता है, अगर डाउ जोन्स खत्म रेड कैंडल बना दे। खुल गया गाइस तो मान के चलना ये एक बहुत अच्छा सेल ट्रेड बनेगा, क्योंकि मार्केट डायरेक्टली नहीं गिर रहा है, मार्केट आता है, बाउंस बैक करता है, फिर गिर रहा है, फिर गिरता है, क्लोजिंग यहाँ पे दिया है और ऐसा। तो इस टाइप के जो मूवमेंट्स होते हैं ना, जिगजैग मूवमेंट, मार्केट हमेशा जेन्युइन मूवमेंट्स करता है ऐसे, तो फेक ब्रेकआउट नहीं रहेगा। मार्केट खुलते ही आप शॉर्ट जा सकते हो। और again you should not you know wait कि भाई ये पूरा रेड कैंडल ही बनेगा क्या। अगेन आप अपने, अपने 100 पॉइंट्स 80 पॉइंट्स को बुक करके निकल जा सकते हो, क्योंकि मार्केट फिर से हो सकता है थोड़ा बाउंस बैक करे, फिर एक दिन थोड़ा सा बाउंस बैक करे, इन लेवल से रीटेस्ट ले, है ना, और फिर नीचे गिरे आने वाले समय में। तो मेक श्योर फर्स्ट हाफ का ट्रेड फर्स्ट हाफ में लेना, या जब भी मौका मिला, अगर रेड कैंडल बनती पहली कैंडल तो, अगर आपको रेड कैंडल मिलती है तो ठीक है। अगर किस्मत से डाउ जोन्स ना बुलिश हो जाता है और हमारा मार्केट ग्लोबल मार्केट, देखो अभी ऑलरेडी नेगेटिव चल रहा है इंडिया के लिए सब, और अगर ग्लोबल मार्केट भी नेगेटिव हो गया तो अच्छा खासा क्रैश हो जाएगा डेफिनेटली। फिर MARKET CRASH जो थंबनेल है जेन्युइन हो जाएगा। लेकिन अगर मार्केट खुल जाता है ना साइडवेज, साइडवेज खुलना तो मुश्किल है, अब, अब गैप अप ही खुलेगा, खुलेगा तो, है ना, क्योंकि मार्केट में तो बड़ा मोमेंटम आने वाला है डाउ जोन्स के कारण। तो मान के चलो हमें कौन सा लेवल आइडेंटिफाई करना है, की इंपॉर्टेंट लेवल जहां से मार्केट अपन को, अपन को बाइंग दे, तो मेरे हिसाब से वो लेवल ये बनेगा, ठीक है। This is that, this is the level, ठीक है, ये वाला लेवल विच इज अराउंड 17,740। ये जो लेवल है बहुत की, की इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि मार्केट ना देखो गैप अप भी खोल के उसी से सपोर्ट लिया, ओपन भी होता तो वहीं से रेजिस्टेंस लिया था। तो जहां से ना एक कभी भी ऐसा निकाला करो जोन जहां से ना मार्केट ने रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों ले लिया हो, तो वो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसको जोन बोलते हैं। तो दिस जोन जो 17,740 के आसपास है, वही दस पंद्रह, दस बीस रुपए, दस पंद्रह रुपए आगे पीछे भी माइनस प्लस कर लिया करो, तो ये जोन है। अगर मार्केट खुलता है ना, again we have to go long, और यहाँ पे अपन को एक बहुत बड़ा अच्छा बुलिश मोमेंटम मिलेगा। टारगेट भी ठीक ठाक ही अपने लिए 200 पॉइंट का टारगेट है, ये बुक करो, यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करो और आप बुक करो और खत्म करो कल का दिन। This is your buying plan and selling plan is simple, do not sell until it is opening या ब्रेकिंग द लेवल्स। यहाँ पे एक बहुत लॉन्ग विक है, अब विक क्या है, it is a wick of around 90 rupees, बड़ी बात है ना, 90 रुपए का विक बना, रिजेक्शन लिया 90 रुपए का। तो जब भी वो क्लोजिंग नहीं देगा ना 70,446, do not sell. तो this area is your no trading zone inside this, do not trade anything. और मेरे हिसाब से तो मार्केट इस जोन के अलग ही जगह खुलेगा, खुलेगा और आप लॉन्ग या शॉर्ट जा सकते रहोगे, ठीक है। तो this is the plan for Nifty. For bank Nifty Similar plan bank Nifty Nifty का सिचुएशन एकदम सेम है, एकदम सेम 200 मूविंग एवरेज पे बैठा है, तो लेवल्स भी लगभग लगभग आसपास ही आएंगे। यहाँ पे विक और लंबी बनी है तो इसके जो सपोर्ट एरिया बनेगा वो ये बनेगा पहला कि 40,120 रुपीज का एरिया हमारे लिए सपोर्ट बनेगा। और अगर ये मार्केट गैप डाउन खुलता है तो डेफिनेटली हमारे लिए टारगेट 39,486 ये एरिया हमारे टारगेट बनेगा, ठीक है। और अगर मार्केट गैप अप खुलता है और कौन सा एरिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ पे जोन कैसे डिसाइड करेंगे, ऐसे डिसाइड करेंगे। देखो सेम वही बात हुई कि मार्केट इस जोन में इससे सपोर्ट ले रहे हैं, इससे रेजिस्टेंस ले रहे हैं, तो ये जो जोन है अपर, जिसका अपर एरिया 40,953, तो 40,953 के ऊपर हम बाइंग करेंगे। 200 मूविंग एवरेज को यहाँ पे रिस्पेक्ट नहीं देंगे क्योंकि वो बिल्कुल टूट जाएगा, वरना ही टूटने के लिए कई बार सपोर्ट लेता, कई बार नहीं लेता। तो अब, अब इस टाइप का प्राइस एक्शन देगा तो ये टारगेट 1000 रुपए का टारगेट है। आप इसको दो में स्प्लिट करें, पहला टारगेट बनाए अराउंड अराउंड इस कैंडल के आसपास का, ओके 40,415 बनाएंगे, ये, ये वाली कैंडल को रिस्पेक्ट करेंगे, ये आपका टारगेट बनेगा पहला टारगेट और ये बनेगा दूसरा टारगेट, ठीक है। राउंड फिगर राउंड, और भाई बहुत अच्छी बात है, मैंने एक चीज देखी आज ना प्रॉपर राउंड नंबर्स के 42,000 से गिरा बैंक निफ्टी और निफ्टी भी गिरा एकदम राउंड नंबर 18,000 के पास आ, आकर के निफ्टी भी गिरा 18,000 के आसपास आकर के, एकदम बड़े बड़े डिजिट्स है ना, बहुत ज्यादा। तो चलो ठीक है, राउंड नंबर्स की रिस्पेक्ट होती है। Okay, I hope the Nifty bank Nifty levels is clear, are clear, plan is clear. Opening depend करती कहां हो रही है उसके हिसाब से मार्केट मूव करेगा। लॉन्ग टर्म भी बता दिया, मंडे तक अगर मार्केट बचा लेता है अपने आप को 200 मूविंग एवरेज के ऊपर तो मंडे के बाद मार्केट ऊपर ही जाना है मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। अब बात कर, अभी, अभी तो खैर 2 दिन बाकी, थर्सडे फ्राइडे, इसलिए 2 दिन अपन को देखना है मार्केट कैसा बिहेव करता है, वॉलेटाइल बिहेव करेगा। लेकिन मंडे तक अगर मार्केट खुलता है और मंडे को ले लेता है क्लोजिंग, तो भाई समझ लेना हम लोग का मार्केट वापस अप ट्रेंड में आएगा, भले दुनिया कुछ भी बोले क्रैश, ये थंबनेल क्यों ना क्रैश का हो, लेकिन अगर मार्केट 200 मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर लेता है मंडे तक, मंडे को, तो फिर हमारा मार्केट एक्चुअल में we will come in a short term down trend again, we, we can not say short term और mid term, but definitely down trend में आ जाएंगे, ठीक है। तुरंत देखो डाउ जोन्स में अभी क्या चल रहा है, अभी तो कुछ भी नहीं चल रहा है, अभी तो मतलब थोड़ी देर में न्यूज आएगी, मालूम चलेगा कि तोड़ेगा क्या भाई सपोर्ट को जिसको ले रहा है, या अब ऊपर देगा। चलो विप्रो, विप्रो क्या है, बहुत बढ़िया से मैंने कल भी दिया था, रेंज के बाहर ही नहीं निकला तो और सॉलिड हो चुका है विप्रो, जो मार्केट में बहुत सारे स्टॉक्स ने मूवमेंट दे दिया है, इसमें बचा है, तो अपन ये कैश करेंगे। 398 से 403 का लेवल है, इसको ब्रेकडाउन होने पे आप ट्रेड करो, ऊपर नीचे पिवट को यूज करके स्टॉप लॉस टारगेट लगा लो। अपोलो हॉस्पिटल्स सेम वही बात, डबल बॉटम बनाया, ब्रेकआउट किया और रीटेस्ट कर लिया तो जोन बन गया। देखो रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस सपोर्ट सपोर्ट, तो ये पूरा जो एरिया है इंपॉर्टेंट जोन है। तो अगर मार्केट यहाँ से कल ऊपर की तरफ खुलेगा तो कैसा, ये जेन्युइन जो मेथड होता है अपना कि breakout and then this could be a good buying trade, ठीक है। तो पहला टारगेट आप 4351 पे बुक कर सकते हो, और अगर मार्केट इस लेवल को छोड़ देता है, यानी कि इसका लोअर पार्ट 4223 के नीचे खुलता है, तो आपको डबल बॉटम सपोर्ट पे टारगेट मिलेगा। एक्सिस बैंक बहुत लंबा, मतलब जो मैं विक देख करके आपको बता रहा हूँ, 2% की विक है, बहुत ज्यादा बड़ी बात होती है भाई 2% की विक बनना।
बहुत अच्छा सॉलिड एरिया है, लेकिन क्लोजिंग नहीं दिया। तो क्लोजिंग वाइज 849 जो है ना, 850 मान लो, एकदम इंपॉर्टेंट सपोर्ट। अगर मार्केट क्लोजिंग दे देता है ना तो विक की कोई इज्जत नहीं है, क्योंकि मार्केट वहां पे टूट जाएगा। ओ क्लोजिंग नहीं दिया ना, ये रिस्पेक्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे एक मार्केट क्लोज नहीं देता इसके नीचे। गया तो कई बार है, यहाँ भी गया था, गया था, लेकिन वो क्लोज नहीं, क्लोजिंग देगा तो हम 833 को टारगेट मान के ट्रेड कर सकते हैं। और अगर ये मोमेंटम कंटिन्यू होता है, ये जो मॉर्निंग स्टार बना है एकदम बॉटम में, अगर ये मॉर्निंग स्टार कंटिन्यू देता है अपना मोमेंटम, तो अपन उसको 863 के ऊपर आप बाय कर सकते हो और अपने टारगेट्स 877 और 895 बना सकते हो, ठीक है। तो गोल्ड है, ठीक है, गोल्ड तो मैं इसलिए ट्रैक करता हूँ, forex ट्रैक करता हूँ क्योंकि चलो ठीक है, चलो guys, I hope you enjoyed the video और आपको कुछ सीखने मिला होगा, और I hope you made money as well. और जितने लोगों ने लॉन्ग स्ट्रैडल बनाया होगा, ठीक है, छोटी सी क्वांटिटी से बनाया है या बड़ी क्वांटिटी से बनाया है, जो भी होगा, you should book your profits when the market is opening. अगर बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन होता है तो बिल्कुल उम्मीद मत करना कि और बड़ा मोमेंट हो सकता है उल्टे डायरेक्शन में आ जाए तो पैसा चला जाएगा, ठीक है। जो प्रॉफिट दे रहा होगा वो लॉस देने लगेगा, जो लॉस दे रहा होगा वो उतना प्रॉफिट नहीं देगा। तो अगर बड़ा गैप अप गैप डाउन खुलता है, जस्ट बुक योर प्रॉफिट, ठीक है। और अगर normal gap up gap down खुलता है, then you can, then you know थोड़ा सा वेट करके उस लेवल को सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करके आप स्टॉप लॉस मैनेज करके इसके नीचे जाएगा तो कट कर दूंगा, क्यों, और उसी डायरेक्शन में जाएगा तो याद रखना, normal gap up gap down खुला और उल्टा आ गया, मत नहीं कमा पाओगे। गैप अप हुआ, जहां भी गैप अप हुआ लेवल मार्क करना और उसको स्टॉप लॉस मान के ऊपर जाएगा तो ट्रेड करना, दोनों होल्ड करना और कट करना, दोनों होल्ड करने के रिस्क मैनेजमेंट होगा नहीं। अब सोचोगे ना सर अब तो ये ऊपर चला गया है तो मैं पुट एग्जिट कर देता हूं, तो क्या होगा, कोई बात नहीं, आप कॉल आपको प्रॉफिट दे रहा होगा तो ऐसा लग रहा होगा, अचानक से बड़ा मोमेंटम रेड आ गया तो कॉल खत्म, लॉस दे देगा आपको, तो, तो भाई वो पुट तो ऑलरेडी लॉस दे रखा था तो लॉस डबल हो जाएगा। पुट जो प्रॉफिट देना चाहिए, जब मार्केट नीचे आएगा तो पुट प्रॉफिट देना चाहिए, तो पुट तो है ही नहीं आपके पास, तो बुक कर लिया आपने लॉस, और जो प्रॉफिट देता वो लॉस देने लगा तो डबल लॉस हो जाएगा। तो कट करना तो एक साथ करना, ठीक है, ऐसे करके मैनेज करना, और अच्छा खासा उसमें क्या बोलते हैं थीटा वैल्यू रहेगा, क्योंकि नाइन्थ, नाइन्थ का लिया हुआ है, तो नो प्रॉब्लम, ठीक है। This is how you should approach your expiry day. And normal लोग जिनको एक्सपायरी trading करनी है, मैं तो वही बोलूंगा कि just go with the direction of the trend. Market जिस तरफ खुलेगा उस तरफ क्विक घुसना, क्विक निकल जाना, फर्स्ट हाफ में आपको जल्दी ट्रेड मिल सकता है। जो पहली कैंडल बनेगी उसको रिस्पेक्ट करना। ऐसा भी हो सकता है बहुत बड़ा गैप डाउन खुला और अगर सुपर बुलिश कैंडल बनी है ना, big body green candle with a lower wick, तो आप बाय कर सकते हो वहां पे, ठीक है, क्योंकि मार्केट गैप फिल कर देगा ऐसे में। तो डिपेंड करता है मार्केट खुलता कहाँ है पहला, और दूसरा मार्केट में पहली कैंडल कैसी बनती है। रिस्पेक्ट 15 मिनट क्या, 5 भी देखो 15 भी देखो, अगर 5 पे ले लेते हो तो 15, अगर कुछ उल्टा बन जाता है तो एग्जिट कर देना। अब पूरा पेशेंस है तो 15 का बनने का वेट करो और फिर एक्शन लो। तो मार्केट खुलेगा कहाँ और क्या कैंडल बनाएगा, ये आपका बेसिकली कल का दिन डिसाइड होगा, क्योंकि कल का दिन वॉलेटाइल, कल का दिन गैप अप गैप डाउन खुलेगा, ठीक है। चलो guys, all the very best you. अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक कर देना, एंड आज किसने क्या किया कमेंट में बताना, प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ, आपने बाय किया तो क्या हुआ, आपने सेल भी किया क्या, पुट कॉल क्या हुआ, बताओ कमेंट में बताओ, बात करते हैं। देखना मेरे को दुनिया के साथ क्या हुआ मेरे सब्सक्राइबर्स के साथ। Bye bye.